ganpati के आगमन की तैयारियाँ हर तरफ चल रही हैं और साथ में इतनी सारी तैयारियों के साथ भोग की तैयारी भी चल रही है। तो क्यों ना बनाएँ इस चूरमे के लड्डू को हमारे घर पे आसानी से बन जाएँगे, कम से कम चीज़ों में बनेंगे और ना ही इसमें कोई तेल का यूज़ होगा, ना ही हमें इसको फ्राई करना पड़ेगा। तो आसान सा तरीका, लेकिन बनाने में बिल्कुल ही सिंपल, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट। ऐसे अगर लड्डू बनाए जाएँ और उसको लंबे समय तक आप इसको रख सकते हैं, पंद्रह से बीस दिन तक इनको रखा जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो यहाँ मैं ले रही हूँ एक कप गेहूँ का आटा। नॉर्मल जो रोटी का आटा आता है वही हमें यूज़ करना है। अगर आपके पास मोटा आटा है तो उसमें थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच देसी घी। देसी घी का हम मोयन लगा रहे हैं। अब आटे में घी को मिला दिया है। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारा आटे में घी अच्छे से मिक्स हो जाए। ज़्यादा घी का इस्तेमाल नहीं करना है, बस इतना ही हमें यूज़ करना है। तो अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब पानी की सहायता से इस आटे को तैयार करेंगे। तो आटा लगाते वक्त इकट्ठा पानी नहीं डालना है, टुकड़ों में पानी डालेंगे ताकि आटा अच्छी तरह से तैयार हो। तो आटा हमें ना तो नरम लगाना है, ना ही बहुत ज़्यादा सख्त लगाना है, लेकिन थोड़ा सख्त आटा हम लगाएँगे ताकि लड्डू जब हम बनाएँगे तो बहुत ही बढ़िया बनेंगे। तो एक आसान सा तरीका मैं इसमें बता रही हूँ ताकि आप इस तरह से लड्डू कम समय में और आसानी से बना सकते हैं। तो देखिए इस तरह का आटा लगाकर मैंने तैयार कर दिया है। अब अच्छे से मसल लेंगे और इसको हमें दस मिनट के लिए रख देना है और दस मिनट के बाद हम इसमें से लड्डू तैयार करेंगे और ऊपर से थोड़ा सा घी लगा देंगे ताकि ऊपर की जो परत है वो बिल्कुल भी सूखेगी नहीं। तो यहाँ परत नहीं जमनी चाहिए, बस इसको अच्छे से मसल के ढक्कन लगा के हम दस से पंद्रह मिनट के लिए इसको रख लेंगे। अब दस पंद्रह मिनट मैंने छोड़ दिया है इसको। अब पंद्रह मिनट के बाद मैंने फिर से इस आटे को ले लिया है। देखिए इस तरह का है, बहुत ज़्यादा कड़क भी नहीं है, बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं है। अब इसमें से दो लोई बना दी है। अब हम इसमें से एक लोई लेके इसको बेल लेंगे, जैसे हम रोटी बेलते हैं या पराठा बेलते हैं उसी तरह से। तो इस तरह से मैं किनारों को चपटा कर रही हूँ ताकि इसको बेलने में दिक्कत नहीं होगी। तो इसको हमें बेल लेना है, ना बहुत ज़्यादा पतला करना है, ना ही बहुत ज़्यादा हमें इसको थिक रखना है। देखिए आसानी से ये बेला जा रहा है, तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैंने किस तरह का आटा लगाया है। बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं है, क्योंकि नरम होता तो हमें इसमें आटे लगाने की ज़रूरत पड़ती, तो वो भी मैंने यूज़ नहीं किया है। तो इस तरह का रोटी मैंने तैयार की है। अब इस तरह की मैं किनारे पे डिज़ाइंस कर रही हूँ।
ये ऑप्शनल है, कई बार जब हम रोट वगैरह बनाते हैं तो उसमें की जाती है, तो मैं भी यहाँ पे कर रही हूँ। तो अगर आप ना चाहें तो बिल्कुल इसको स्किप कर सकते हैं। तो इस तरह की डिज़ाइन पूरे में बना दूँगी और फिर हम इसको सेक लेंगे। तो सेकने के लिए यहाँ पे तवे का इस्तेमाल कर रहे हैं। हम यहाँ इसको फ्राई नहीं कर रहे हैं, बिल्कुल भी तेल का इस्तेमाल इसमें नहीं होगा। इस पूरी रेसिपी में एक बूंद तेल का हमें इस्तेमाल नहीं करना है। तो बिल्कुल कम आंच पे अच्छी तरह से हमको सेकना है इसको। और अब हम एक कपड़ा ले लेंगे साफ़, उसकी मदद से हम इसको अच्छे से दबाते हुए दोनों साइड से सेक लेंगे ताकि अंदर से भी अच्छी तरह से पक जाए। थोड़ी भी कच्ची होगी तो उसमें लड्डुओं का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो इस तरह से दोनों ही रोटियों को हम सेक लेंगे। अब कुछ बादाम और कुछ काजू मैंने ले लिए हैं, इनको दरदरा कूट लेंगे। आप चाहें तो इसके टुकड़े कर सकते हैं, चाकू से इनको काट सकते हैं। तो इस तरह से दरदरे काजू और बादाम मैंने कर लिए हैं। अब जो रोटी हमने बनाई है वो हल्की सी ठंडी हो गई है। अब ठंडी होने के बाद इस तरह से इसके टुकड़े कर लेंगे। टुकड़े करने के बाद इसको पीस लेना है। अच्छा सा फाइन पाउडर बना देंगे मिक्सी में। अब एक कढ़ाई ले लिए, इसमें डालूँगी थोड़ा सा घी। तो यहाँ जितना घी मैं ऐड कर रही हूँ इतना और घी इसमें जाएगा। तो थोड़ा घी और हम इसमें ऐड करेंगे और घी को ऐड करने के बाद इसमें डालेंगे गुड़। तो नाप से बताऊँ तो मैंने यहाँ तकरीबन चार से पाँच टेबलस्पून जितना घी लिया है और उतना ही मैंने गुड़ डाला है। तो आप मीठा अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो गुड़ को मेल्ट कर दिया है गरम घी में। तो अब जो चूरमा हमने बनाया वो उसमें डाल देंगे। तो गैस की फ्लेम से मैंने नीचे उतार दिया है। जैसे ही गुड़ मेल्ट होगा हम इसको फ्लेम से नीचे उतार देंगे। अब इलायची पाउडर डाला है, काजू और बादाम जो हमने कूटे थे वो भी डाल दिए हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तब हम इसके लड्डू बांध लेंगे। तो इस तरह से देखिए बढ़िया से लड्डू तैयार हो जाएंगे। तो कम से कम घी में, और बहुत ही सिंपल मेथड मैंने बताया है इसमें आपको चूरमे के लड्डू बनाने का। इसको आप आराम से रख सकते हैं, पंद्रह से बीस दिन तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। अब इस तरह से सारे लड्डू तैयार कर लेंगे और इसको हम ऊपर से लगाएंगे खसखस। तो खसखस मैंने कटोरी में ले ली है थोड़ी सी और इसको डुबो देंगे और अच्छे से हाथों में फैला लेंगे ताकि ये सब तरह से खसखस इसमें लग जाए। तो तैयार हो गए हैं हमारे चूरमे के लड्डू, जिन्हें हमें बिना तेल यूज़ किए बनाया है। कम से कम घी का इस्तेमाल किया है, शक्कर भी नहीं डाली है, ना ही तेल इस्तेमाल किया है। तो आसान तरीके से इस लड्डुओं को आप बना सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा।